इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि आप जो है moto E forty mobile phone में दोस्तों आप जो है अपने फ़ोन का दोस्तों जो है back button को आप दोस्तों चेंज दोस्तों कैसे कर सकते हैं। मतलब दोस्तों अगर आपका back button इस साइड दिख रहा है तो आप जो है इस बटन को दोस्तों इस साइड कैसे ला कैसे ला सकते हैं। तो आ, तो आप दोस्तों back button change कैसे कर सकते हैं, या फिर दोस्तों ये जो आपको दोस्तों नेविगेशन बटन दिख रहा है बैक होम टास्क, तो आप इसको उल्टा कैसे कर सकते हैं, ये चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट उससे पहले चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक कर लीजिएगा। चलिए शुरू कर लेते हैं। तो इसके लिए देखिए आपको दोस्तों अपने moto E forty mobile phone के सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाकर नीचे आना है। नीचे आने पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सिस्टम का, इस पर क्लिक करना है। इसमें आपको यहाँ पर एडवांस्ड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। और इसमें आपको यहाँ पर ऑप्शन दोस्तों मिल जाएगा नेविगेशन बार का, तो आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। अब अब दोस्तों देखिए यहाँ पर दोस्तों आपको बहुत से दोस्तों back button सेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, मतलब बहुत से नेविगेशन बटन सेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं मेरा दोस्तों यहाँ पर जो है दोस्तों वो दोस्तों जो है ऊपर वाला ऑप्शन सेलेक्ट है। तो दोस्तों इसमें जो है back button दोस्तों है लेफ्ट की ओर और होम बीच में और टास्क राइट में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें भी बैक लेफ्ट और होम बीच में और टास्क जो आ, आ चुका है राइट में। अब दोस्तों देखिए अगर हम चेंज करके इसको सेट कर देंगे तो इसमें दोस्तों क्या है कि दोस्तों back button हो जाता है दोस्तों राइट साइड की ओर और टास्क बटन हो जाता है लेफ्ट साइड की ओर। चलिए हम इसको सेलेक्ट कर देते हैं। तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं कि दोस्तों यहाँ पर भी हमारे फोन में दोस्तों back button हो गया राइट साइड की ओर और टास्क बटन हो गया लेफ्ट साइड की ओर, की ओर। मतलब दोस्तों back button हो गया उल्टा यहाँ पर। और दोस्तों देखिए अगर दोस्तों आप यहाँ पर दोस्तों इस वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर देंगे तो दोस्तों इसमें क्या होगा कि दोस्तों इसमें जो है दोस्तों आपको दोस्तों एक दोस्तों और बटन जो है इसमें देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर बैक है, होम है, टास्क टास्क है। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर दोस्तों ये दोस्तों एक और बटन ऐड हो चुका है। तो दोस्तों देखिए इस बटन से क्या होता है कि दोस्तों जब आप दोस्तों दोस्तों इस बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है नोटिफिकेशन पैनल नीचे आ जाएगा। तो आपको जो भी रखना है वो दोस्तों आप, आप जो है अपने हिसाब से रख सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर बीच वाला ऑप्शन सेलेक्ट रखूंगा। तो इस तरीके से आप जो है दोस्तों बैक या फिर आप नेविगेशन बटन को चेंज कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा।